नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। मार्च, अप्रैल, मई 2021, 2021, जून, जुलाई 2022, इन लगभग एक साल सवा साल में ऐसा क्या बदल गया? अभी देश की बात बाद में करूंगा, मैं पूछ रहा हूं पश्चिम बंगाल में क्या बदल गया। पश्चिम बंगाल में ऐसा क्या हुआ है? तो 2021 में तृणमूल कांग्रेस की बड़ी जीत हुई विधानसभा चुनाव में। बीजेपी को अपेक्षा से बहुत कम सीटें मिली, लेकिन बीजेपी तीन सीट से 75 पर चली गई, अभी 70-72 पर है। लेकिन वो चुनाव का नतीजा आज नहीं डिस्कस कर रहा हूँ कि चुनाव में क्या हुआ, किसको कितनी सीट मिली, क्यों मिली, नहीं मिली। उसके बाद चुनाव का नतीजा आने के बाद हिंसा हुई जो, जिससे mamatabanerjee लगातार इनकार करती रही, उस पर भी आऊँगा। लेकिन उससे पहले एक बात, टीएमसी की सांसद लोकसभा सदस्य mahuamoitra ने एक टीवी कार्यक्रम में जो बात कही उसको लेकर इस समय पूरे देश में विरोध चल रहा है, बवाल मचा हुआ है। क्यों? एक फिल्म मेकर हैं, डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाती हैं, लीना मणिमेकाली। उनकी एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री जो है कनाडा में एक कार्यक्रम में 2 जुलाई को दिखाई गई। उससे पहले उसका पोस्टर जारी हुआ। पोस्टर में माँ काली को सिगरेट पीते हुए दिखाया गया। अब इस पर, इस पर तो ऐतराज़ होना ही था। सवाल यह है कि हिंदू देवी देवताओं के बारे में ही अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता क्यों याद आती है? इस पर भारतीय जो उच्चायोग है कनाडा में, उसने ऐतराज़ किया और टोरंटो मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी ने ये कहा कि अब आगे के कार्यक्रमों में इस फिल्म को नहीं दिखाया जाएगा। ये एक पक्ष हुआ। mahuamoitra ने कहा कि इस पोस्टर में कोई गलत चीज़ नहीं है। उन्होंने कहा कि माँ काली की भक्त हूँ और माँ काली को मांस और मदिरा चढ़ाया जाता है। अब आप देखिए क्या, किस बात से किस बात को जोड़ रही है। ए, एक देवी को आप सिगरेट पी-, पीते हुए दिखा रहे हैं और उसका समर्थन कर रही है। तो अगर ये समर्थन mahuamoitra ने आज से एक साल पहले किया होता, ये बयान दिया होता, तो mamatabanerjee उनके, उनकी प्रशंसा करती, शायद शायद उनका समर्थन भी करती और उसको दोहराती भी। लेकिन अभी ऐसा क्या हो गया? mamatabanerjee की पार्टी ने तुरंत फौरन बयान जारी किया कि इस बयान से mahuamoitra के टीएमसी का कोई लेना देना नहीं, हम इस बयान का समर्थन नहीं करते, हम इस रुख का, इस स्टैंड का समर्थन नहीं करते, हम मानते हैं कि ये जो पोस्टर है ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए, ये, ये जो है काली माँ का अपमान है। ये सब बातें तृणमूल कांग्रेस की ओर से आ रही।
क्यों कह रहा हूं मैं? आप याद कीजिए, याद भी होगा आपको, ये वही mamatabanerjee है, ये वही तृणमूल कांग्रेस है जो पश्चिम बंगाल में जय श्री राम का नारा लगाने वालों की चमड़ी उधेड़ने की धमकी देता था, जो, जो जय श्री राम का नारा लगाने वालों पर पुलिस एक्शन करवाती थी, उनको जेल भेजती थी, गिरफ्तारी करवाती थी। ये वही mamatabanerjee हैं जो प्रधानमंत्री के सरकारी कार्यक्रम में जय श्री राम का नारा लग गया इसलिए कार्यक्रम के बीच से उठकर चली गई थी। तो ऐसा क्या बदल गया? बहुत कुछ बदल गया है। एक, जिस तरह से नुपुर शर्मा को समर्थन मिल रहा है देश विदेश से, समर्थन क्यों मिल रहा है नुपुर शर्मा को? क्योंकि नुपुर शर्मा का कोई दोष सिद्ध हुए बिना, बल्कि दोष सिद्ध होना तो बाद की बात है, कोई जांच हुए बिना, कोई चार्जशीट हुए बिना उनको दोषी करार दे दिया गया है और उनको सजा भी सुना दी गई है। इस तरह का ज्यूरिस्प्रूडेंस, इस तरह की न्याय व्यवस्था, इस तरह की न्याय प्रणाली दुनिया में आपने कहीं कभी देखी है? तालिबानी जो करते हैं उसको छोड़ दीजिए, जो, जो तानाशाह करते हैं उनको छोड़ दीजिए, लेकिन किसी डेमोक्रेसी में ऐसा होता है या ऐसा हो सकता है क्या? अपने देश में ऐसा हुआ है। और सुप्रीम कोर्ट के जो, जो माननीय न्यायाधीश दो हैं, जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जे बी पारदीवाला, उन लोगों ने जो किया वो तो सारी सीमाएं लांघ गया। देश के गणमान्य लोगों ने, 117 गणमान्य लोगों में, जिसमें रिटायर्ड जज हैं, पूर्व, अ, आईएएस अधिकारी हैं, सेना के अधिकारी हैं, तमाम, अ, बुद्धिजीवी वर्ग के लोग हैं, इन सब ने चिट्ठी लिखी है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कि इन दोनों के खिलाफ कार्रवाई हो, या कम से कम इन दोनों ने जो कहा है उसको एक्सपंज किया जाए। इन, इन दोनों न्यायाधीशों ने अपनी लक्ष्मण रेखा का उल्लंघन किया है। लेकिन बात पश्चिम बंगाल और mamatabanerjee की हो रही है। mamatabanerjee इतनी डरी हुई क्यों है? mamatabanerjee जो जय श्री राम के नारे से जो है वो बल्लियों उछलने लगती थी, आज माँ काली के पोस्टर पर अपने सांसद के बयान पर, टिप्पणी पर उसके खिलाफ क्यों चली गई? mahuamoitra भी समझौता करने के मूड में नहीं है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से तृणमूल कांग्रेस का नाम हटा लिया है। अब सवाल यह है कि जो mamatabanerjee और उनकी पार्टी दिन रात नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी की मांग कर रही थी, क्या वो उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करेगी और उनको गिरफ्तार करेगी? या गिरफ्तारी छोड़ दीजिए, भारतीय जनता पार्टी ने नुपुर शर्मा को पार्टी से निलंबित कर दिया, प्रवक्ता पद से हटा दिया। क्या mamatabanerjee पार्टी से निकालेंगी mahuamoitra को?
सवाल इस बात का है। और सवाल मामला मामला सिर्फ इतना नहीं है कि उनको पार्टी से निकालेंगी या नहीं निकालेंगी। सवाल यह है कि mamatabanerjee इस एंटी हिंदू नैरेटिव के साथ क्यों नहीं खड़ी है? उनकी तो पूरी राजनीति ही इसी पर टिकी है, हिंदू धर्म का विरोध और मुसलमानों का तुष्टिकरण, ये उनकी राजनीति का आधार स्तंभ है। उससे क्यों डगमगा गई? तो एक तो देश में जिस तरह से माहौल बदल रहा है, जिस तरह से हिंदुओं में जागरूकता आ रही है, एकता दिखाई दे रही है, और मैं ये बार-बार कह रहा हूँ, पहले भी कहता रहा हूँ, अब भी कह रहा हूँ, हमारी सबसे बड़ी ताकत ये है कि हम हिंसा की बात नहीं कर रहे और करनी भी नहीं चाहिए। फिर कह रहा हूँ, जिस दिन हिंसा की बात करेंगे उस दिन हमारी कमज़ोरी दिखाई देगी। दुनिया में, विश्व में, ब्रह्मांड में सबसे ताकतवर वो होता है जिसे अपनी ताकत का इस्तेमाल ना करना पड़े। ताकत का इस्तेमाल या तो कमज़ोर व्यक्ति करता है, या जो, जो अपराधी है, जिसके मन में चोर है वो करता है, या जो गलत रास्ते पर है वो करता है। तो इसलिए हिंसा के बारे में कभी ना सोचिएगा। आप देखिए कि थोड़ी सी आपकी एकता, थोड़ी सी जागरूकता, उसने कितना बड़ा परिवर्तन किया है। लेकिन mamatabanerjee के डर के और भी कारण हैं। इसके साथ साथ हम, मैंने भी आलोचना की, आप सब लोगों ने आलोचना की, मैंने कभी किसी मुद्दे पर बचाव करने की भी कोशिश की तो आप लोगों ने और ज़्यादा आलोचना की कि बचाव नहीं करना चाहिए। किसका? केंद्र सरकार और बीजेपी का। चुनाव के बाद, चुनाव बाद जो हिंसा हुई उसमें जिस तरह से बीजेपी ने अपने कार्यकर्ताओं को छोड़ दिया उसके लिए। लेकिन जो हो रहा है, ये सरकार जो कर रही है उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते। आप देखिए, सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स, इन तीनों की जांच चल रही है। अब समस्या mamatabanerjee के लिए ये है कि सीबीआई की जो जांच चुनाव बाद की हिंसा पर हो रही, जिससे वो इनकार कर रही थी बार-बार, उस वो जांच हाई कोर्ट के निर्देश में उसकी निगरानी में हो रही है। वो इस जांच के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट गई, सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया। सीबीआई ने अपनी पहली स्टेटस रिपोर्ट 5 अक्टूबर, फिफ्थ अक्टूबर 2021 को हाई कोर्ट को सौंपी। ये सीलबंद लिफाफे में सौंपी गई। हाई कोर्ट ने उसको देखने के बाद खंडपीठ ने, जो बेंच थी जो देख रही है, उसने कहा कि आगे जांच कीजिए। उस समय तक 21 एफआईआर लॉन्च की थी सीबीआई ने, अब 58 एफआईआर लॉन्च हो चुकी हैं और जो इसमें शामिल थे उन सबको एक-एक करके गिरफ्तारी हो रही है। जो भाग गए, भगोड़े थे, उनके खिलाफ इनाम की घोषणा हुई है। अब स्थिति यह है कि सीबीआई ने इसी साल मई में अपनी दूसरी स्टेटस रिपोर्ट जो है वो हाई कोर्ट को सौंपी है और इस रिपोर्ट के सौंपे जाने तक 224, 224 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका, आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। 300 से ज़्यादा भाजपा कार्यकर्ताओं को हाई कोर्ट के आदेश से सीबीआई ने पुलिस सिक्योरिटी दिलवाई है। mamatabanerjee के लिए बड़ी कष्ट की बात है कि जिनके खिलाफ हिंसा का तांडव कराया, जिनके खिलाफ उन्होंने इ-, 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 इस हद तक वो गईं, उनको उन्हीं की पुलिस से सुरक्षा देनी पड़ रही है और चूँकि हाई कोर्ट की नज़र है इसलिए वो ज़्यादा उसमें कुछ कर नहीं सकती हैं। ये पहली बेबसी है उनकी। दूसरा, दूसरी स्टेटस रिपोर्ट देने के बाद सीबीआई अब तक 26 चार्जशीट फाइल कर चुकी है, यानी 26 मामलों में जांच पूरी हो चुकी है और चार्जशीट फाइल हो चुकी है। इसके अलावा कोयला घोटाले में पूछताछ चल रही है। mamatabanerjee के भतीजे अभिषेक बनर्जी की पत्नी रुजिरा बनर्जी से पूछताछ हो चुकी है। इसके अलावा नारदा घोटाले में टीएमसी के मंत्री फिरहाद हुसैन गिरफ्तार हो चुके हैं और सुब्रत मुखर्जी और मदन मित्रा का नाम चार्जशीट में है। और चिटफंड घोटाले में ममता सरकार के एक और मंत्री रंजन भूनिया पहले पूछताछ के लिए बुलाया, फिर गिरफ्तारी हुई और उनके साथ 14 और लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। अब ये सब हो रहा है पश्चिम बंगाल में। तो mamatabanerjee को परेशानी क्या है? mamatabanerjee की परेशानी है कि वो बेबस हैं, इसमें वो कुछ कर नहीं पा रही हैं। लेकिन चुनाव बाद की हिंसा का मामला हो या इन घोटालों की मामला हो, कोयला घोटाला हो या फिर जो है चिटफंड घोटाला हो, इन सब में उनके पास ये आधार है कि ये बीजेपी का प्रोपेगेंडा है, झूठ है, अदालत से सब छूट जाएंगे, ये सब बोल सकती हैं, कर कुछ नहीं सकती। लेकिन ताज़ा जो मामला हुआ है वो उनके लिए सबसे ज़्यादा चिंता का कारण है और वो मामला है शिक्षक भर्ती घोटाला, teachers appointment scam, teachers recruitment scam. इसमें जो जांच हो रही है और उनके लिए जो है दोहरी मार ये पड़ी है कि हाई कोर्ट ने फिर एक बार सीबीआई से कहा है कि आप जांच कीजिए। राज्य की पुलिस पर या राज्य की किसी एजेंसी पर हाई कोर्ट ने भरोसा नहीं किया। सीबीआई की जांच से, ईडी की जांच से, इनकम टैक्स की जांच से mamatabanerjee की परेशानी लगातार बढ़ती जा रही है। उनको समझ में आ रहा है कि ये सब चीज़ें किस ओर जा रही हैं। तो मैं जो बार-बार कहता हूँ कि कानून की चक्की बहुत महीन पीसती है, लेकिन थोड़ा देर से पीसती है। तो जो कानून के हाथ लंबे होने की बात कही गई है, लंबे तो हैं लेकिन वो देर में पहुंचते हैं। तो पश्चिम बंगाल में बहुत कुछ हो रहा है और उसी की वजह आप देखिए mamatabanerjee का बदला हुआ रुख, उनकी वो आक्रामकता आप देखेंगे तो पिछले एक, एक महीने भर में 20 दिन में एकदम से गायब हो गई है।
यहाँ तक हो गई है कि जिसको उन्होंने राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार खुद बनवाया, सत्रह पार्टियों को मिलाकर, यशवंत सिन्हा उनको डिसोन करने के लिए तैयार हैं। वो कह रहे हैं कि अगर बीजेपी ने पहले बताया होता कि वो द्रौपदी मुर्मू को, को उम्मीदवार बनाने जा रही है तो वो भी समर्थन करती, सर्वसम्मति से हो जाता। mamatabanerjee के मुंह से ऐसी बातें आपने कब सुनी थी? mamatabanerjee जब यशवंत सिन्हा को उम्मीदवार बना रही थी तब उनका और उनके साथियों का कहना था कि ये लड़ाई वैचारिक लड़ाई है। उनको मालूम था कि उनका पक्ष कमज़ोर है, फिर भी उसको स्वरूप क्या दिया गया, दिया गया कि ये वैचारिक लड़ाई है। मुझे कोई आश्चर्य नहीं होगा, हालांकि इसकी संभावना बहुत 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 कम है, लेकिन मुझे कोई आश्चर्य नहीं होगा कि 18 जुलाई को मतदान से पहले अगर तृणमूल कांग्रेस द्रौपदी मुर्मू का समर्थन कर दे, क्योंकि आदिवासियों की संख्या अच्छी खासी है पश्चिम बंगाल में। mamatabanerjee आदिवासियों के खिलाफ जाती हुई नहीं दिखना चाहेंगी। उनको यशवंत सिन्हा से कुछ नहीं मिलने वाला, देना ही है अगर देना पड़ा तो। तो इसलिए यशवंत सिन्हा का उनके लिए कोई उपयोग नहीं है। वो दरअसल यशवंत सिन्हा का तो किसी के लिए कोई उपयोग नहीं है, लेकिन कुछ लोगों को आदत होती है, हम, हम सब भारतीयों को आदत होती है कि घर बदलते हैं तो इस घर का कूड़ा भी साथ में ले जाते हैं। कुछ ऐसे सामान जिनकी कोई ज़रूरत नहीं हो, वो जो है मकान दर मकान हमारे साथ चलता रहता है। यशवंत सिन्हा ऐसे ही लोगों में है जिसकी ज़रूरत किसी को नहीं है, लेकिन फेंक नहीं रहा है। बीजेपी ने सिर्फ ये किया कि भाई अपने आप कोई उठा ले जाए तो ठीक है, हमको नहीं चाहिए, तो कोई उठा ले गया, तो अब उसके घर में कूड़ा बढ़ा रहे हैं। लेकिन बात mamatabanerjee की है। mamatabanerjee की राजनीति में आपको आने वाले दिनों में बदलाव दिखेगा। बदलाव ये नहीं कि वो कोई बीजेपी के समर्थक हो जाएंगी या उनका जो रवैया है वो बदल जाएगा, लेकिन उन पर दबाव बढ़ता जा रहा है। और ये, ये दबाव जो है, जैसे जैसे ये जांच आगे बढ़ रही है, सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स की, वैसे वैसे उनकी स्थिति और ख़राब होती जा रही है। देखिए, बड़े से बड़ा बहुमत आपको भ्रष्टाचार की जांच से बचा नहीं सकता। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है राजीव गांधी, स्वर्गीय राजीव गांधी। 410 सीट लेकर आए थे 543 में लोकसभा की, और बोफोर्स के घोटाले में सत्ता से बाहर हो गए। mamatabanerjee को वही डर सता रहा है कि जिस तरह से चुपचाप और धीरे-धीरे केंद्र सरकार बढ़ रही है। भाजपा के पास ये ऑप्शन था कि जिस तरह से हिंसा टीएमसी कर रही थी उसी तरह की हिंसा से उसका जवाब दे। शायद दिया होता तो हम आप ज़्यादा खुश होते, इसलिए नहीं कि हिंसा होती, इसलिए कि शायद कुछ जानें बच जाती।
जो लोग मारे गए चुनाव बाद की हिंसा में, अगर उनमें से एक की भी जान बच जाती तो बड़ी बात होती। लेकिन उन कार्यकर्ताओं की हत्या की जिम्मेदारी से mamatabanerjee नहीं बच पाएंगी, इस बात का एहसास mamatabanerjee को अब होने लगा है। शुरू में उनको लग रहा था कौन क्या कर लेगा, सीपीएम ने इतनी इतनी हिंसा की, कांग्रेस ने सिद्धार्थ शंकर रे के ज़माने में इतनी हिंसा की, किसका क्या हुआ, हमारा भी कुछ नहीं होगा, हम सत्ता में हैं, हमारे साथ कौन क्या कर लेगा। लेकिन अब ऐसा लग नहीं रहा कि mamatabanerjee इस हिंसा से बचकर निकल पाएंगी। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।